दोस्तों, आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं एग्जाम में पूछे जाने वाले भारत के सभी पर्यटन स्थलों के बारे में, यानी जितने भी महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में हम इस विडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, देर न करते हुए विडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है ronakmaan और आप देख रहे हैं Exam Skill यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है हमारा, कुन्नूर पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो ये जो कुन्नूर पर्यटन स्थल है ये आपका तमिलनाडु राज्य में स्थित है। दोस्तों, जहाँ पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ मिलती हैं, यानी ये पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ मिलती हैं नीलगिरी हिल्स में। तो ये नीलगिरी हिल्स पर ही आपका कुन्नूर पर्यटन स्थल है। तो ये तमिलनाडु में स्थित है। तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एडापट्टी के पलानीस्वामी और राज्यपाल है वर्तमान में बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाबलेश्वर पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो महाबलेश्वर पर्यटन स्थल स्थित है आपका महाराष्ट्र राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। दोस्तों, अब ये महाराष्ट्र राज्य में है तो महाराष्ट्र की राजधानी है mumbai और महाराष्ट्र के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे और राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। दोस्तों, भगत सिंह कोश्यारी को गोवा का राज्यपाल भी नियुक्त किया गया है और गोवा में इनको दिया गया है अतिरिक्त प्रभार। ये क्वेश्चन भी आपका काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुलमर्ग पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो गुलमर्ग पर्यटन स्थल स्थित है आपका कश्मीर में। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अब बात कश्मीर की हुई है तो jammu kashmir की राजधानी है श्रीनगर और वर्तमान में jammu kashmir के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। कौन है? मनोज सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माउंट आबू पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो माउंट आबू पर्यटन स्थल स्थित है आपका rajsthan राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब बात rajsthan की हुई है तो rajsthan की राजधानी है jaypur, rajsthan के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और वर्तमान में rajsthan के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचमढ़ी पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो पचमढ़ी पर्यटन स्थल स्थित है आपका मध्य प्रदेश राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अब बात मध्य प्रदेश की हुई है तो मध्य प्रदेश की राजधानी है bhopal और मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, जिनको यहाँ पर अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वैसे आनंदीबेन पटेल राज्यपाल हैं उत्तर प्रदेश की, यानी अब ये दो राज्यों की राज्यपाल हैं, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की तो ये ऑफिशियली हैं, लेकिन मध्य प्रदेश में इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उटकमंड पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो ये उटकमंड पर्यटन स्थल स्थित है आपका तमिलनाडु राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। और तमिलनाडु राज्य के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन फिर भी एक बार और बता देता हूँ। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई और तमिलनाडु के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं एडापट्टी के पलानीस्वामी और राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेरापूंजी पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो चेरापूंजी पर्यटन स्थल स्थित है आपका मेघालय राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। मेघालय की बात हुई है तो मेघालय की राजधानी है शिलोंग और मेघालय के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डलहौजी पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो डलहौजी पर्यटन स्थल स्थित है आपका himachal pradesh में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अब बात himachal pradesh की हुई है तो himachal pradesh की राजधानी है shimla और वहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कोडैकनाल पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो कोडैकनाल पर्यटन स्थल स्थित है आपका तमिलनाडु राज्य में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। और तमिलनाडु राज्य के बारे में तो आपको मैं पिछले दो क्वेश्चन में बता ही चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मसूरी पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो मसूरी पर्यटन स्थल स्थित है आपका उत्तराखंड में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अब बात उत्तराखंड की हुई है तो उत्तराखंड की दो राजधानी है, देहरादून और गैरसैंण। देहरादून यहाँ की शीत ऋतु में राजधानी होती है और गैरसैंण होती है ग्रीष्म ऋतु में। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और वर्तमान में उत्तराखंड के राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मशाला पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो धर्मशाला पर्यटन स्थल स्थित है आपका himachal pradesh में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खासी हिल्स पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? यानी जो खासी की पहाड़ियां हैं ये कहाँ पर स्थित हैं? तो ये पहाड़ियां स्थित है मेघालय राज्य में। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। मेघालय के बारे में तो मैं आपको पिछले क्वेश्चन में बता ही चुका हूं, लेकिन फिर भी एक बार और बता देता हूं। मेघालय की राजधानी है शिलोंग और मेघालय के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैनीताल पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो नैनीताल पर्यटन स्थल स्थित है आपका उत्तराखंड में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। उत्तराखंड की राजधानी दो है, देहरादून और गैरसैंण। मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। दोस्तों उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से ही अलग करके एक नया राज्य बनाया गया था और इसको नया राज्य बनाया गया था 9 नवंबर सन 2000 को। ये क्वेश्चन भी आपका Exam में पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कसौली पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो जो कसौली पर्यटन स्थल है ये स्थित है आपका himachal pradesh में। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। himachal pradesh के बारे में तो मैं आपको पिछले क्वेश्चन में बता ही चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, shimla पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो shimla पर्यटन स्थल स्थित है आपका himachal pradesh में। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, himachal pradesh. और himachal pradesh के बारे में आपको एक बार और बता देता हूँ, himachal pradesh की राजधानी है shimla, मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और वर्तमान में himachal pradesh राज्य के राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक भी exam skill यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। और दोस्तों वीडियो को Like करना मत भूलिएगा। तो ठीक है, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप स्क्रीन पर शो हो रही वीडियोज़ को देखिए। Thanks for watching exam skill.